नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त सुशील और आप देख रहे हैं एसके टेक। तो आज बात करेंगे मोबाइल पे वीडियो किस तरीके से अपलोड की जाती है। तो ये वीडियो उन यूट्यूबर के लिए है जो मोबाइल से वीडियो बनाते हैं और मोबाइल में एडिटिंग करते हैं, मोबाइल से ही अपलोड कर देते हैं। तो आजकल के जो लगभग यूट्यूबर है, बच्चे हैं या कोई भी है, तो वो क्या करते हैं, मोबाइल से ही अपलोडिंग करते हैं। तो मैं उसका पूरा कंप्लीट आपको बताता हूँ कि किस तरीके से आपको मोबाइल से अपलोड करना चाहिए। तो कोई भी घुमा फिरा के बात नहीं करूँगा, कान पकड़ूंगा, कस के पकड़ूंगा, सीधे तरीके से पकड़ूंगा। तो बात करते हैं कि जब आप YouTube के ऑप्शन पे जाते हैं, आपका वीडियो मान लो बन के तैयार हो चुका है, काइन मास्टर में किया या इन शॉर्ट में किया, तो आपका वीडियो बन के तैयार हो चुका है। तैयार होने के बाद क्या है कि आप जब YouTube के अंदर प्लस का ऑप्शन आता है नीचे की तरफ, जिसमें वीडियोस वगैरह ऐड करने का ऑप्शन आता है, तो उसके अंदर लिखा होता है, ऊपर नीचे ऑप्शन हो सकते हैं। तो एक होता है upload a video, create a short, go live और क्रिएट ए पोस्ट, कम्युनिटी पोस्ट। तो आपको क्या करना है, अपलोड ए वीडियो के ऊपर चला जाना है। अपलोड ए वीडियो पे गए तो उसके बाद में वीडियो आपको ऐड कर लेना है जो आपको वीडियो अपलोड करना है। तो लेटेस्ट आप एक बार चेक कर लीजिए वीडियो पहले कि भाई हाँ ये सही तरीके से यही वीडियो मुझे अपलोड करना है। तो कई बार गलती से आ, करना कोई और होता है और दूसरा हो जाता है, तो आपको क्या कर ले, पहले पहले उसको एक नंबर पर ही सेट कर ले, नहीं तो चला के उसको देख ले। उसमें क्या बात क्या होता है, इस तरीके का परफॉर्मा एक आ जाता है जिसमें ऊपर की तरफ सबसे जो मेन थंबनेल होता है वीडियो का, एक नॉर्मली एक जो शुरुआत का थंबनेल होता है जिसे हम चेंज कर सकते हैं। उसके बाद में आता है टाइटल, डिस्क्रिप्शन, विजिबिलिटी, जिसके अंदर पब्लिक, अनलिस्टेड या अपने टाइम सेट कर सकते हैं। उसके बाद क्या आता है, no it's not for made for kids, kids का ऑप्शन आता है। तो किड्स का ऑप्शन का भी एक आपको बताता हूँ। तो उसके बाद आता है लोकेशन। लोकेशन कोई ज़रूरी नहीं है कि आप सेट करना, आप इंडिया भी सेट कर सकते हो या लोकेशन सेट करना कोई ज़रूरी नहीं है। उसके बाद आता है प्लेलिस्ट। प्लेलिस्ट का एक अहम रोल है, उसका भी मैं बताऊंगा। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, टाइटल, एक जो आपने वीडियो बनाया है उससे रिलेटेड एक टाइटल। जैसे मैं ये वीडियो बना रहा हूं तो मैं वीडियो का टाइटल क्या रखूंगा, how to upload a video. Okay, how to upload a video on YouTube from mobile और Android mobile step by step. तो स्टेप बाय स्टेप बता रहा हूं। तो इस तरीके से आप एक, अगर आप चाहते हैं हिंदी के वर्ड डालने तो हिंदी के वर्ड भी डाल सकते हैं उसके अंदर। उसके बाद आता है डिस्क्रिप्शन। तो आपने जो ये टाइटल लिखा है उसको कॉपी कर लीजिए, अंगूठा उस पर क्लिक कीजिए, सिलेक्ट ऑल करके उसी टेक्स्ट को कॉपी करके एक बार सेम यहीं पे टेक्स्ट डाल दीजिए कॉपी। उसके बाद में आप विजिबिलिटी पे जाएंगे, जहां पे नॉर्मली पब्लिक लिखा होता है, तो आपको एक बार क्या करना है, अनलिस्टेड करना है, उसकी विजिबिलिटी ऑन नहीं करनी है किसी के लिए भी। उसके बाद में क्या होता है कि अगर आप चाहते हैं कि प्रीमियर सेट करना, तो पहली बात तो आप नई यूट्यूबर है तो सिर्फ जो मैं बता रहा हूँ वही कीजिए, अनलिस्टेड पे जाइए। उसके बाद है no it's not made for kids, तो उसके अंदर दो ऑप्शन आते हैं कि बच्चों के लिए बनाया, बच्चों के नहीं, नहीं बनाया। तो बच्चों के लिए बनाया का ऑप्शन कर देते हैं, उससे क्या होता है, आपके कमेंट क्या होते रहते हैं, बंद हो जाते हैं, आप कमेंट नहीं कर सकते बच्चों के लिए अगर बनाया तो।
उसके बाद में लोकेशन का मैंने बता दिया, कोई जरूरत नहीं भरने की। उसके बाद में प्ले लिस्ट का ऑप्शन आता है, तो प्ले लिस्ट आप बाद में बना लीजिए। प्ले लिस्ट क्या होती है कि कोई आपके चैनल के ऊपर नया पर्सन आता है, वो देखता है कि भाई इन्होंने किस किस तरीके के वीडियो बना रखे हैं, तो आप उस हिसाब से प्ले लिस्ट सेट कर लीजिए। जैसे कोई व्लॉग बनाता है तो घूमने का व्लॉग का एक अलग हो गया, फैमिली घर का व्लॉग का एक अलग हो गया, कहीं आप दोस्तों के साथ जाते हो तो उसका व्लॉग का एक अलग हो गया। तो इस तरीके से अलग अलग आप प्ले लिस्ट सेट कर लीजिए। अब क्या आता है कि हमने मान लो वीडियो अपलोड कर दिया, अब आगे का मैं आपको आगे का ऑप्शन दिखाता हूँ भाई किस तरीके से आगे क्या लिखा होता है। तो, तो दोस्तों आज आपके लिए बहुत ही अच्छी ऐप लेके आया हूँ, रश नाम की ऐप है। तो ये बाय हाइक है, हाइक के द्वारा बनाई गई, मतलब हाइक का प्रोडक्ट है। हाइक आप जानते हुए एक बहुत ही अच्छा मैसेंजर ऐप है। तो इसके अंदर क्या है कि आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, आपको क्या जाना है, लिंक पे जाना है और इसे जो ग्रीन कलर का एक आ रहा है डाउनलोड रश ऐप, तो इसे वहाँ से डाउनलोड कर लेना है। तो डाउनलोड करने के बाद क्या होगा, आपको इसे ओपन करना है। ओपन करने के बाद में आपको इसे साइन अप करना है। तो साइन अप जैसे ही करते हैं आप, तो उसके अंदर आपको अपना मोबाइल नंबर डाल देना है और उसके बाद एक ओटीपी आएगा। तो ओटीपी वेरीफाई होते ही आपका अकाउंट इसके अंदर बन जाएगा। तो मेरा ओटीपी आने वाला है, तो ओटीपी आते ही मेरा ये अकाउंट अब बन चुका है। और उसके बाद आपको क्या करना है, एक अवतार, जो इसका एक फ़ोटो आप जो अपनी इमेज लगाना चाहते हैं वो सिलेक्ट कर लेनी है। तो आप इसे मेल पे सेट कर लेंगे और सिलेक्ट कर लेंगे। और उसके बाद आपको दस रुपये जो एक बोनस मिल जाएगा। तो दस रुपये बोनस आपको मिल चुका है आज। अगर आप कल लॉगिन करते हैं, ग्यारह घंटे बाद लॉगिन करते हैं तो आपको आठ रुपये, फिर तीसरे दिन तीन रुपये, फिर चौथे दिन चार रुपये, फिर अगले दिन पाँच रुपये, फिर छठे दिन आठ रुपये, ऐसे करते करते टोटल आपको पचास रुपये मिल जाएंगे। आठ, फिर अगले दिन आपको तीन रुपये और मिलेंगे। तो ऐसे जैसे आप डेली आपको ऐप खोलना है, खोल खोल के चेक करते रहना है, ऐसे करते करते आपको पूरे फिफ्टी रुपीज़ ऐसे ही मिल जाएंगे। और इसके अंदर करना कुछ नहीं होता, आपको गेम खेलने हैं। गेम खेलने के बाद आप इसके अंदर आपके जो गेम खेलते हैं उसके अंदर आपको कुछ पैसा देना होगा और आप गेम के अंदर पैसे जीत सकते हैं। अगर आप क्या करते हैं, इस जो ऐप है इसका जो वीआईपी वर्जन परचेज करते हैं, मतलब फोर्टी नाइन रुपीज़ का, फिफ्टी रुपीज़ मान लीजिए फोर्टी नाइन का है, तो उसके अंदर आपको पंद्रह रुपये जो वॉलेट मिलेंगे मिलेंगे और पंद्रह रुपये बोनस मिलेंगे। पंद्रह रुपये वॉलेट में, पंद्रह रुपये बोनस में, तो मतलब आपके पंद्रह पंद्रह तीस हो गए, आपके मात्र उन्नीस रुपये लगे और इसके अंदर आपको बहुत ही अच्छे बेनिफिट मिल जाएंगे वीआईपी के अंदर। तो वीआईपी में आपको नोट प्लेटफॉर्म फीस, नो कोई भी किसी तरीके की फ़ी नहीं देनी पड़ेगी। बड़े बड़े विनिंग जीत सकते हैं आप, बड़े खेल खेल सकते हैं, डेली रिवार्ड्स मिलेंगे और हायर ज़्यादा से ज़्यादा विड्रॉ कर सकते हैं और इनकी तरफ से आपको फुल सपोर्ट मिलेगा। तो वीडियो अपलोड आने के बाद में आपको कुछ नहीं करना, आपको क्या करना है कि वो वीडियो फिलहाल प्राइवेट है, मतलब अनलिस्टेड है, वो आपके व्यूअर्स को अभी शो नहीं हुआ है। तो आप क्या करेंगे, उसमें कि जाएंगे वाई टी स्टूडियो के अंदर, यूट्यूब स्टूडियो के अंदर जाएंगे। यूट्यूब स्टूडियो में जाने के बाद क्या होता है, थंबनेल का ऑप्शन, जैसे आपको उस वीडियो पे क्लिक करना है, जो वीडियो अपलोड हो चुका है वीडियो पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद ऊपर की तरफ एक पेंसिल का निशान होता है, मतलब एडिट करने के लिए, तो उसको क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद कुछ इस तरीके से पूरा कंप्लीट लाइन अप ऐसे खुल जाएगा। तो थंबनेल होगा सबसे ऊपर की तरफ, तो थंबनेल को आप चेंज करना चाहिए तो थंबनेल पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद क्या होगा, वहाँ पे पेंसिल का निशान पे क्लिक करेंगे। उसके बाद में ऐड थंबनेल, कस्टम थंबनेल, जो भी मर्जी आप लगा सकते हैं। उसके बाद में टाइटल आपका दिया हुआ है, जो आपने टाइटल दे रखा था वही टाइटल आ जाएगा। तो वो टाइटल आपके पास कॉपी किया हुआ फिलहाल पड़ा है। उसके बाद डिस्क्रिप्शन, तो डिस्क्रिप्शन का मैं बता देता हूँ, आपने मेन वो टाइटल जो टाइटल था वही सेम को पेस्ट कर दिया आप। उसके बाद में क्या करना है कि हैशटैग लगाना है। जिस वीडियो के बारे में आप वीडियो बना रहे हैं तो उसका हैशटैग, जैसे आपका चैनल का नाम हैशटैग चैनल का नाम लगा दिया, हैशटैग कोई नया मुद्दा चल रहा है, कोई यूट्यूब के ऊपर कोई भी बात चल रही है तो उसका हैशटैग लगा दिया, आपने जो वीडियो बनाया उसका हैशटैग लगा दिया, तो hashtag how to upload video on YouTube. तो इस तरीके से आपको तीन चार हैशटैग इसके अंदर लगा देने हैं। उसके बाद में क्या होगा कि उसके बाद में यहाँ पे क्या करना है, आपको एक डिस्क्रिप्शन डालना है उसके बारे में। तो आपको क्या करना है कि मोबाइल लेना है, मोबाइल के अंदर जो वॉइस रिकॉग्नाइजेशन का ऑप्शन होता है, मतलब वो आप बोलते हो वो अपने आप टाइप करता है, तो उसके अंदर कर्सर को नीचे लाके उसको चालू कर देना। जैसे कई बार आप YouTube पे कोई वीडियो सर्च करते हो तो आपको पता नहीं होता भाई इसकी स्पेल क्या होगी, तो आप क्या करते हैं उसके अंदर माइक वाले ऑप्शन को क्लिक करते हैं और वो बोलते हैं और वही वीडियो आ जाता है सर्च के अंदर। तो ठीक है, उसी तरीके से आपको करना है, ओपन करना है और उसके अंदर क्या करना है, माइक ओपन करना है और बोलना है। हिंदी में बोल दीजिए, इंग्लिश टाइप में वो टाइप कर देगा जैसे भी है। तो इस वीडियो के बारे में मैं आपको बता रहा हूँ कि YouTube के ऊपर किस तरीके से वीडियो अपलोड किया जाता है, कैसे थंबनेल लगाया जाता है, टाइटल लगाया जाता है, कैसे किस तरीके से डिस्क्रिप्शन डाला जाता है, किस तरीके से टैग्स लगाए जाते हैं। तो इस वीडियो में मतलब इस तरीके से आप कुछ भी बोल के उसको बता दें, वो वहाँ पे टाइप कर देगा। तो ये आपका क्या हुआ, डिस्क्रिप्शन हो जाएगा। उसके बाद में आप कुछ भी लिखना चाहते हैं उसके अंदर, आप कौन सा कैमरा यूज़ कर रहे हैं, कौन सा माइक यूज़ कर रहे हैं। नॉर्मली नए यूट्यूबर को लिखने की जरूरत नहीं होती है, लगभग दो साल बाद ये चीज़ें लिखनी शुरू कीजिए जब आप थोड़ा सा ग्रो करने लगे। उसके बाद में आपको क्या करना है, वो अनलिस्टेड पड़ा है उसको अनलिस्टेड ही पड़ा रहने दीजिए फिलहाल। जो यहाँ पे पब्लिक मैंने लिख रखा है इसके अंदर अनलिस्टेड का ऑप्शन है, अनलिस्टेड पड़ा रहने दीजिए। उसके बाद में अगर आपका चैनल मोनेटाइज हो चुका है तो ये डॉलर का निशान आएगा, मोनेटाइजेशन ऑन कर लीजिए, नहीं तो ये नहीं आएगा। उसके बाद में वही किड्स वाला ऑप्शन आएगा तो किड्स को उसको वैसे ही पड़ा रहने दीजिए नो पे ही।
उसके बाद में प्लेलिस्ट, आपका जिस चीज़ से वीडियो रिलेट करता है, YouTube से रिलेट करता है तो YouTube के प्लेलिस्ट में डाल दीजिए, अगर एंड्रॉयड टेक्नोलॉजी के से रिलेट करता है तो एंड्रॉयड में डाल दीजिए, जैसे मर्जी जिस चीज़ से मर्जी रिलेट करता है उसमें डाल दीजिए। उसके बाद में मेन आता है टैग के बारे में, ये टैग्स, तो टैग्स किस तरीके से लगाने हैं। सबसे पहला जो आपने टाइटल कॉपी किया हुआ है उसे टैग्स टैग में डाल के एंटर का निशान दबा दो। उसके बाद में जो जो चीज़ें आपने टैग यहाँ पे लगाई थी हैशटैग के अंदर, वही टैग लगा दो, अपने चैनल का नाम डाल दो, जो मेन मुद्दा मार्केट में चल रहा है वो डाल दो। कोई भी चीज़ हो जो आपके वीडियो से रिलेट करती है, आपने वीडियो में जो जो चीज़ें बताई है उसके सबके मतलब आठ से दस हैशटैग डाल दो। तो डालने के बाद क्या करो, आप ऊपर जाके वीडियो को सेव कर दो। तो इसको आपने सेव कर दिया और लगभग एक घंटा आधा घंटा तक इसे पड़ा रहने दीजिए। रिव्यू YouTube रिव्यू कर चुका होता है इसका। रिव्यू करने के बाद क्या होता है, एक आधे घंटे के बाद आप क्या करेंगे, फिर इसके अंदर जाएंगे, फिर इसको अनलिस्टेड से वापस पब्लिक करके सेव कर देंगे। फिर उससे क्या होता है कि इससे जो YouTube है वो इंप्रेशन भेजना शुरू कर देता है जल्दी ही। और आप अपने वीडियो को पहले मतलब शुरुआत के अंदर क्या होता है कि जब हम वीडियो बना लेते हैं उसको शेयर करते हैं व्हाट्सएप पे, फेसबुक पे, कहीं भी शेयर करते हैं, तो शुरू शुरू में कोई दिक्कत नहीं आती, लेकिन जैसे ही आपका चैनल थोड़ा ग्रो होता है तो ये शेयर करना बंद कर दीजिए, क्योंकि वो क्या होता है आपके उसमें अच्छे से मतलब व्यूज़ काउंट नहीं होते या फिर इस तरीके से होता है। तो आपको क्या कीजिए, आप सीधा अपने फ्रेंड को कहिए कि आप मेरे चैनल पे आइए और वीडियो देखिए। अगर आप नए दोस्त को कहते हैं कि आप मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो देखिए, तो उन्हें कहिए कि मेरे YouTube में जाइए और मेरा चैनल सर्च कीजिए। सर्च करने से क्या होता है कि वो सर्च आपका सर्च का है ना जो क्राइटेरिया बढ़ाता है YouTube, मतलब लोग आपके चैनल को सर्च करते हैं ना तो उसके अंदर एक वाई टी स्टूडियो के अंदर एक ऑप्शन आ जाता है कि भाई आपका चैनल काफ़ी लोगों द्वारा सर्च किया जा रहा है। तो इस तरीके से आप अपना पूरा वीडियो अपलोड कर सकते हैं। तो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, और कोई भी आपको प्रॉब्लम हो तो आप नीचे कमेंट कर दीजिए और नेक्स्ट वीडियो में मैं उसका सॉल्यूशन आपको बता दूंगा। Thank you.